कि मुश्किल मुश्किल हमेशा बहतरीन लोगों के हिस्से में आती है क्योंकि वो लोग ही उसे बहतरीन तरीकों से अंजाम देने की ताकत रखते हैं नमस्कार दोस्तों मैं अभी नन्नान आपके ज्यार अब जक्षन चैनल पर हादिक फगट करता हूं जैसा कि मैं इसमें अभी ज्यारफो की सिरीज चला रहा था तो उसमें 40 से 45 ज्यारफो का इंटर्वीव हो चुका है अब मैं इसमें एक नया पॉइंट आफ व्यू आप लोगों के लिए लाया हूं कि जैसे अभी इसमें पहले मैंने चलाया कि हाउव टू में के गूड रिसर सिंग और सर्प्थम अनिल कुमार सिंग जी आपको इसके लिए बहुत-बहुत बढ़ाई आप यहां आए हैं और आपको बहुत-बहुत कामना आए आपके कुलार्ट से नों इंटरनेशनल जनरल पेपर पब्लिस हो चुके हैं जी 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 थैंकि तो सर्प्थम अनिल जी य पहले हम किसी विशय को सुनिशित करते हैं और उस पे एक अपना सीधा सपाट द्रिश्टिकोंड विक्सित करते हैं और फिर उसके लिए हम आध्यन सामगरी एक कत्रित करते हैं तर पस्चात एक रिसर्च की तरह ही उसको हम छोटे प्रारूप में आध्यन के माध्यम से उस हमारे अध्यन के माध्यम से उसके तक्षियों के अनुसार कोई उससे इतर रिजल्ट आता है तो हम उसको अध्यन में अपने सामिल करके अध्यन को आगे बढ़ाते हैं तो जो रिजल्ट आता है यानि कि प्राथमिक सोध साहिति के आउलोकन के बाद जो हमारा रिजल्ट आ कि आपके तर्क कितने अच्छे होते हैं तो आपके पेपर को गुड बनाता है अच्छा अनील यह बताइए कि एक national बड़ी टेकनिकल्टी का या इसका नहीं है बलकि उसके मानकों का उसकी प्रतिष्ठा का और उसके जो एप्रूब का जो कंटेंट आप किस तरह से उसके मानक क्या है और उसको मानेता किस तरह से मिली हुई है वो कहां से प्रकासित होता है उसके प्रकासक कौन है उसकी क्या ट करने के लिए आपको वही काम करने पड़ते हैं रिसर्च पेपर को लिखने के लिए आपको वही काम करना पड़ता है एक अच्छा रिसर्च पेपर जो नेशनल में प्रकासित हो सकता है वो इंटरनेशनल में भी प्रकासित हो सकता है लेकिन इंटरनेशनल शूंकि बड़े प पर सुविक्रित कर लिया जाता है अंजी यह बताए कि एक international paper को कैसे प्राकासित करेंगे या कैसे इसका process होता है थोड़ा से process बताएंगी जैसे बहुत पारे जो students जो इस field में करना चाते हैं international general प्राकासित करना चाते हैं आपने subject का वो कैसे इसको करें जी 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 सबसे पहले देखिए अब नदी उसका आपको विसे सुनिश्चित करना होगा जो भी लोग को प्रकास्ट हैं विसे सुनिश्चित करें उस पे एक अच्छा पेपर तैयार करें यद उनके पास कोई गाइड या टीचर हैं तो उनसे उसका क्राइब तरफा करेगी उसका और आपके तरक आपके तर्क है जो कि पिछले कई बारे बताया रहा हूं फेर ओर कांटेंट यह 유िज किया हैं विसाफिए के आपके किस मानकों के अनुशार है कि प्रक्रण मारें को ने यूज किया है प्रात्यस्थमिक सरोथ तो यदि आपके अच्छे उप्यों किये गए तो आप कि रिसार्फ फेयर्फं करते हैं और उसे लोगत्री बनाते हैं तो पिर जब आप किसी उप्राहा से एक पेपर अच्छे मानकों अच्छे तरकों और अच्छे कंटेंट के माद हमसे लिखेंगे अपने गाइड या टीचर से उसको आप आउलोकित करवा लेंगे तो तुटियों की संभावना कम रहेगी फिर उसके बाद आपको किसी एक प्रतिष्टी जनरल का चुनाव करना होगा हो हो तो हम में इस में भीजनाा इंटरैंशनल जनरल का उसकी साइट पर जाएंगे देखेंगे कि उसमें पेपर के लिए काल की जाते हैं कि हां इस वाले अंक में represent Kaiser रहे हैं जो भी रिषच पेपर श्टूडेंस ने लिखा है वहां जाएंगे तो वहां पर आपको देखना होगा पेड जेंरल में आप रिसेर्च पेपर अपने करवाना चाहते हैं या कैसला है फिसमें था दो तरीके का रहलों नान पर जसे सबमने दोंतर होता है छिसमें आपको ट यो एक पर होता है जिसमें की आपको पैसे देने होते प्रकासित करने निए वह नंके प्रतिष्ठी जनरल्स हैं जिसमें कि आपको पहसे नहीं देने होते हैं लेकिन उसमें कुछ निश्चित पेपर का चुनाव किया जाता है उसमें आपका पेपर से लेक्प हो गया तो आप बिना किसी भुकतान के उस पेपर को आपको प्रकासित किया जाएगा और कोसिस रहती लेकिन आपको उसके लिए और मेहनत करनी पड़ती है क्योंकि कुछ आपको चाहिनित किया जाएगा अनिली की कैसे पेपर पेडेबल वाले को कितना एक मोटी-मोटी रखम कितनी वह मांगते हैं एक पेपर का अब तो हर पे हर जन्रल का अपना अलग लगत राइट इरिया जैसे कोई 800 है कोई 700 है कोई 1200 है कोई पचीस सो है तो कई इंटरनेशनल जनरल जैसे मेरे दो-तिन हैं जो कि पचीस सो रुपे रासी का भुखतान करना पड़ा तो हम लोग देख सकते हैं कि वह उसकी साइट पर जा करके कि क्या पे करना है अच्छा अनील जी पेपर जो पब्लिस होता इसके क्या फायदे हैं कुछ फायदे हैं पेपर पब्लिस करने के फायदे हैं जैसे आपको असिस्टेंट पर बनने के लिए एसोसियेट प्रोफेसर बनने के लिए प्रोफेसर बनने के लिए तीनों के लिए अलग-अलग क्राइटेरिया हैं कि हां पेपर होने चाहें लेकिन प्राथमिक स्टेज में हम लोग देखते हैं कि अशिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए एक पेपर का दो निरधारित किया गया है यूजी सिमानकों के अनुसार तो लेकिन प्रति पेपर नंबर नहीं प्रति पेपर नहीं चुटा है यह जो हरता है उसमें पेपर का नंबर जूड़ता है पहले तो यह था कि कोई नहीं थी जितने पेपर आपके होंगे प्रती पेपर पे दो अंका आपको मिलना होता था अब यह है कि आपको मैक्समाम पांच पेपर का जोड़ा जाएगा बाकि आपके जितने भी पेपर होंगे वह आपके योगिता और उसको बढ़ाने बढ़ाता है ठीक है अच्छा कमीशन्स एक्जाम कराते हैं उनका आपको उसमें यह नंबर नहीं जोड़े जाते हैं यह भी बताना चाहिए उसमें नंबर नहीं जोड़े जाते हैं लेकिन एक अच्छी बात होती है कि आपके प्रकासित हैं तो इंटर्व्यू में एक अच्छा पास्टिविटी रहती है कि आपके पास्टिविटी र कि इसमें होलिस्टिक रूप से कैसे आप इसको देखते हैं कि रिशर्च पेपर का कोई नुकसान भी है कई सारे जनरल्स में लोग बहुत जैसे रदी सामगरी को भी प्रकासित करवा कि अपने पेपर राइट करते चले गए मुझे लगता है कि साइद UGC ने इन्हीं सब चीजों पर कंट्रोल करने के लिए जैसे कई सारे आपने देखा होगा कि किताबें लिखी जाने किताबों का पहले अंक मिलता था भरती में तो जिनका कि कोई बहुत ज्यादा उचित्यपूर्ण किताबें नहीं लिखी गई ले लिखने का प्रयास करेगा क्योंकि उससे कोई कंपटेशन पेपर का नहीं है बल्कि अच्छे गुरवनशनापूर्ण पेपर लिखने का प्रयास करना है ठीक तो यह अच्छी बात है यही उसका नकारात्मक पच्छ था कि ज्यादा पेपर्स के नंबर मिलने की वज़े से आपको बता दूं कि पिएचडी के लिए सिर्फ दो पेपर का सबमिट होना निवार होता कि दो पेपर सापके लिए लिखे होने की तो देखा ये गया कि कहीवार जो ब्यक्ति नहीं जानता था उसके पिएच-दी और प्लस धो पेपर ही थे और कई ब्यक्ति थे जिन्हें इन बात कभान था तो उन लोगों ने कई सारे पेपर्स प्रकासित कर लिए और जब API स्कोर बना तो जो PhD समिट नहीं है उनके पता चला कि 20 से अधिक पेपर हैं उनको 40 नमबर मिल गया और जो PhD है उनके दो पेपर हैं 35 नमबर पीश्डी का दो पेपर तो पेपर को लेकर यूजी सी ने एक बहुत अच्छी यह चीज की कि पेपर को उन्होंने लिमिटेट कर दिया और इससे उन्होंने और यह भी किया कि इसको डेडिकेशन के साथ और कम रिसर्ट पेपर और क्वाल्टी के साथ आप उनको प्रोवाइड करिए जी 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 कापी पेश्ट की इसमें पहले यह थी कि कापी पेश्ट भी लोग करते हैं तो इसमें आप इसको किस दिश्टी से देखते हैं बहुत लोग जनरल्स को भी कापी पेश्ट करते हैं तो इस पे आप क्या कहना चाहेंगे हाँ जो का मसला है वो देखिए यही आपको डिसाइड करता है कि आपका पेपर यही किसी गुडवत्ता पूर्ण जनरल में प्रकासित होता है और अंतरराश्टी मान को के अनुसारताय मान दंडों के अनुरूप जो के जनरल संचालित हो रहे हैं उनमें यह पेपर भेजते है तो बाकाइदे आपके पेपर को एनलिटकल धंग से उसको देखा जाता है उसमें यह देखा जाता है कि कितना एक शाफ्ट वेयर उनके पास है जिससे कि वो देख सकते हैं कि कांफिपेस्ट के परसेंट हुआ है तो इस प्रकार ताइम मान धंड के अनुसार कि इतने प्रत में मुझे लगता है कि 20 प्रतिसत के नीचे यदि आपका है तो वो माना जाता है कि ठीक आपने रिशेश्ट पर कि यह लेकिन उसके उपर है तो आपको हां तो आपके पेपर को रिजेक्ट कर दिया जाएगा यद उसके ऊपर है यह तैं मानक के अनुसार आप दूसरी बात का कोई गारंटी नहीं होती है कि आपके पेपर को वहां पर उस साफ़वेर के माध्यम से परखा गया है कि हां आपके पेपर में कांपी पेस्ट है या नहीं है बल्कि वो लोग पैसे के लिए उसे प्रकासित कर देते हैं लेकिन वो बाद में आपके लिए दिक्कत बनती है दूसरी मैं एक बात और बता देना चाहता हूं कि अब यूजी से ने प्रावधान एभी कर दिया है कि आपने अपना ही पेपर या थिसिस लिखी है लेकिन उस अपने पेपर या थिसिस को भी आप दुबारा कांपी नहीं कर सकते हैं एक निश्चित प्रतिसत के ऊपर तो एक अच्छी पहल है क्योंकि पहले मैं नाम नहीं लोंगा लेकिन कई सारे ऐसे विद्वानों को मैं जानता हूं जिनके की उसी उन्हीं पेपर्स को थोड़ा बहुत तोड़ मरोड करके थोड़ा बहुत और सुधार करकर के वीसियों बार प्रकासित करवाया गया है और उन तो इसलिए मुझे लगता है कि इस जो यह पहल की गई है काउपी पेस्ट के लिए जो नियम बनाए गए जो सरते रखी अच्छी सरते हैं जी अच्छा अनिल जी यह बताइए कि इसके जाच के लिए भी कोई मापडंड है जैसे टूल्टीन एक वेपसाइट है या इससे ज आप एक प्रतेक इनवस्टी को मुहया कराया गया है और जो भी जनरल होते हैं उनके पास है उसको कुंडूक बोलते हैं तो उसमें आप कुंडूक बोलते हैं उसको तो उस एप मतलब उस साफ्ट्वेर में आपके पेपर जो आपका कंटेंट होता है उसको देख लिया जात सब्सक्राइब करें। से प्रोसेस बताईए बताई आप आपने क्या प्रोसेस कैसे प्रक्रिया को अपनाया जैसे कैसे अपने गाईड से संपर करना होसा कैसे कि तो थोड़ा सा यह बताईए हो लिश्टी जैसे पहले होता है कि यह गाइड मैं बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूं कि जैसे आपने किसी भी से को आपके मन में कोई ऐसा प्रस्णा आथा है जिस पे आपको लगता है कि हां हमें एक इस पे रिसर्च पेपर तैयार करना चाहिए ठीक है आपने एक अच्छा रिसर्च पे सब्सक्राइब विया ओंको तो उसके अवलोकन के मात्यंक से आप अच्छा पेपर त्यार किये पहले फिर उसके बाद ने पेपर लिखा लिखने के पश्चाथ आप पेपर को टाइप करवाए टाइप करवाने के पश्चाथ आप पेपर को पेपर के फारमेट में करके वो इस जनरल में आपको भेजना है उस घनरल का अपना एक फारमेट होता है हम तो आपके टाइपिंग को आप जो तो इन सब के अपने मानक हैं कि कैसे उसके संदर्व गृंथों को लिखना है किस तरह से तो उन सारे मानकों मांदन्डू के अनुरूप आप एक अच्छा रिसेच पेपर तयार करके जनरल की वेबसाइट पर गए कि और इस अंक में पेपर इन्वाइट किया जाता है आपने पेपर भेजने के पच्छा यदि आपका पेपर जनरल के मानकों के अनुसार है उनको पसंद आता है तो आपको एक मैसेज करेंगे आपके इमेल पर ठीक तो या आपका जो मैसेज होगा तो नमबर पर भी करते हैं जो आपको उसके धन राश का भुखतान करना होगा या तो आपको यह नहीं करना है बलकि आप कफर्मेसन उनको मैसेज दे देंगे तो उसके बाद आपका परकासित हो जाएगा पर प्रकासित होने के बाद उस अंक का जनरल आपके जो आपने उनको दिया होगा मतलब पत्राचार के लिए जो भी आपने पता दिया होगा वहां आपको भेज देते हैं तो यह पूरी एक प्रोसेस होती है तो इसमें मैं बताना चाहूंगा कि अभी जो अपनी नुश्टी में ह अरणेया तो कुलत महय होडाया ने यह बहुत अच्छा काम किया है उन्होंने खिया कि कोई खाट करेगा तो से एक और फायदा मुझे जो लगता है कि यह हो सकता है कि पहले होता था कि बच्चे अपना मलब जो रिसाच कालर हैं वो अपना पेपर प्रकासित करवाने के लिए अपने से लिखे अपने से कंट्रेक्ट किये तो फिर उसके बाद जैसा भी हुआ पेपर अपना भेज दिये नहीं गाइड बताना चाहते लेकिन आप जब गाइड को होता नाम डालना निवार होगा तो गाइड को दिखाना भी पड़ेगा तो अदी करने नहीं करेगा बिल्कुल यह मुझे लगता है तारकिकता प्रमारिकता को और तबच्ची पहले जी गिल्क से वर्ड लिमिट को लेके आप क्या कहेंगे कि एक रिसर्ट पेपर कितने वर्ड का होना चाहिए या वर्ड लिमिट को कैसे आप देखते हैं देखे वह तो आपके विशाय के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका विशाय किस के अनुरूप है दूसरे की हर जानरल अपने कुछ वर्ड लिमिट की क्रैटेरिया भता भी देते हैं कि हां इतने से इतने वर्ड में होना चाहिए दूसरी बात है कि मुझे लगता है कि इसके बीच का आप एक क्राइटेरिया रखे और अपने सब्सक्राइब पब्लिश कराइए तो इसमें कि उसे आप यह कोई पर कर देते हैं तो एक क्याइस लिखने की जरूरत तो होती नहीं है तो इसलिए हमें रिसर्च पेपर को रिशर्च के सलिके से लिखना चाहिए जैसे यह कैसे हम Decide करें कि यह जनरल ये जनरल बुरा है यह कौन हमको बताएगा जैसे कि यह जनरल पेपर इस से हम पब्लिश कराइँगे तो अच्छा है कि आपके र Hack के लिए अपनी इसाफ से आप 가까पना जो इंटरनेशनल है तो जाहिर सी बात है कि उसके मानकों में कुछ अंतर होगा और उसकी प्रतिष्था में भी अंतर होगा तो दूसरी बात एक है कि जब हम की यूजी सी लिष्टेट है की नहीं जो भी हम जन्रल चुनाओ करते हैं कि हां इसमें हमें अपना प्रकासित करवाना है तो वह देखना होता है कि सबसे पहले नेशनल और इंटरनेशनल का चुनाओ कि नेशनल में करवाना राइन तो किया कि पहले हम नेशनल और इंटरनेशनल का चुनाव किये कि किसमें करवाना दूसरे हमने देखा कि चिस पेपर को जिस जनरल को लिए और युजी्स्ट्रोब है कि नहीं कि नहीं है तो फिर उसका कोई मतलब नहीं उसका आपको आंप नहीं मिलेगा तो दूसरा इस्टेप युजी उस्तेब है तो तो उसका यही उसकी गुडवत्ता उसके मानक यानि अच्छे हैं तो हमें जानना चाहिए कि वो एक अच्छा पेपर है जिसके हमें लाब मिल सकता है अब तीसरा जो चीज हमको देखनी होते हुँ होती इंपैक्ट फैक्टर कि हमने जिस जनरल का चुनाव किया है उसका कितना है इंपैक्ट फैक्टर की का चुनाव करते समय हमें ध्यान देना होता है कि ने सब जब इनवर्स्टी दीमिट इनवर्स्टी सब मेमान नंबर इसके जोड़े जाते हैं कि के वल सेंटर फिल्टा के लिए भी जोड़े जाते हैं आपको गेस्ट lerडी के लिए भी जोडे घृ जाते को जो नभी जो नभी जोराइगा जी जी लेकिन कई जगें आइयोगों के माध्यम से भी कराई जाती ही धैकें और के जोड़े जाते हैं अब हरियानदा वोड़्ट के माध्यम्स की में करता है कि हाँ उसको जोड़ा जाना चाहिए तो जोड़ा जाता है लेकिन अपने यहां भी नहीं ऐसा प्रावधान यूपी में नहीं है जी मैं वीवर को एक शीज और बताना चाहूंगा कि अनिल कुमार सिंग जी यह में गोल्ड मेड लिस्ट है और इन्होंने आपको होलिस्टिक रूप से बताया कि एक नैशनल और इंटरनेशनल पेपर कैसे पॉब्लिस करें इस पे अपना पूरा व्यू इन्होंने बताया और टूरी पॉइंट कैसे एक एक कदम आप आगे बढ़ा कि अपना एक नैशनल या इंटरनेशनल पेपर पॉब्लिस कर सकते हैं इसके लिए जल्द ही हम उनको लाएंगे और अनिल जी आपको हमाँ चैनल पे आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद और सबस्यादा सुब कामनाय देना चाहूंगा कि आप इस तरह का कोई प्लेटफार्म चात्रों को महया करवा रहे हैं जिससे कि उन्हें घर बैट करके कोई ऐसी रानकारी मिल जाती है जिसके लिए पहले उन्हें कई जगों पर जाना इस तरह प्लेटफार्म मुहिया कराने जिए नमस्कार चाहर पुर्डाम नमस्कार